नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल AB tech में। आज है 29 अक्टूबर 2021 और जान लेते हैं आज की महत्वपूर्ण खबरें। सबसे पहली अपडेट है एडेड स्कूलों को लेकर के। चयन बोर्ड ने लगातार तीसरे दिन पीजीटी के कुछ बाकी जो विषय बचे थे उनका परिणाम जारी किया है। करीब करीब सात विषयों का परिणाम दूसरे दिन जारी किया गया है, जिसमें से आप देख सकते हैं यहाँ पर दिया गया है कि जीव विज्ञान और गणित, अंग्रेजी, मनोविज्ञान, कला, तर्कशास्त्र, सैन्य विज्ञान, गृह विज्ञान, संगीत गायन, संगीत वादन, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान, भूगोल, कृषि, शिक्षा शास्त्र, संस्कृत, वाणिज्य, इतने पदों का कुल मिलाकर के परिणाम अब तक जारी कर दिया गया है। ठीक है, कुछ एक चार पांच विषय बचे हुए उनका परिणाम भी इकतीस तक जारी हो जाएगा। तो ये जो आज रिजल्ट जारी हुए हैं ये आप लोग हमारी website government job centre dot com के माध्यम से चेकआउट कर सकते हैं। और चयन बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट क्रैश है, वहाँ से रिजल्ट नहीं डाउनलोड हो पा रहे हैं तो हमने एक दूसरा सर्वर भी आप लोगों को उपलब्ध करवाया है, वहाँ से जा कर के आप लोग चेकआउट करके अपना डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, बहुत से अभ्यर्थी कट ऑफ के बारे में पूछ रहे थे, तो दोस्तों अभी चयन बोर्ड ने पीजीटी की कट ऑफ नहीं जारी किया है, हालांकि टीजीटी की कट ऑफ जारी हो चुकी है, आप लोग उसको चेकआउट कर सकते हैं। तो उम्मीद है कि इकतीस तारीख तक चयन बोर्ड जो है मेरिट सूची और जो आपका कट ऑफ है वो भी जारी कर देगा। ठीक है, तो जैसे ही जारी होगा चैनल के माध्यम से आप लोगों को सारी अपडेट मिल जाएगी। अच्छा, एक चीज़ और बताना चाहेंगे कि जिनका रिजल्ट आज जारी हुआ है पीजीटी का, उसमें से कई सारे ऐसे अभ्यर्थी हैं जो कि रिजर्व कैटेगरी के हैं और अनरिजर्व में चयनित हुए हैं, तो वो अभ्यर्थियों दोबारा कॉलेज चॉइस करेंगे और कॉलेज चॉइस कॉलेज चॉइस का लिंक भी government job centre dot com पर पीजीटी के अंदर ही अपलोड कर दिया गया है, आप उसको चेक कर सकते हैं।
दोस्तों चक्षु पब्लिकेशन द्वारा यूपीटीटी 2021 की तैयारी करने के लिए बेहतरीन बुक जारी की गई जो कि प्राइमरी के लिए अवेलेबल है। तीन हज़ार से ज़्यादा यहाँ पर चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दिए गए हैं। पिछले दो साल के सॉल्व पेपर्स भी दिए गए, इनकी पूरी व्याख्या भी दी गई है। पूरी की पूरी जो बुक है लेटेस्ट पाठ्यक्रम के अनुसार यहाँ पर ये बुक है। और सबसे अच्छी खास बात की दोस्तों यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर देखिए पूरा डिटेल्ड एनालिसिस दिया गया है, किस किस साल में कितने कितने क्वेश्चन किस किस चैप्टर से यहाँ पर पूछे गए हैं, जिससे आपको ये आइडिया हो जाएगा कि किस टॉपिक से कितने कितने प्रश्न पूछे जाते हैं, जिससे आप अपनी बेहतरीन तैयारी कर पाएंगे। दोस्तों ये बुक अगर आप अलग अलग सब्जेक्ट वाइज लेना चाहते हैं, जैसे बाल विकास, हिंदी, संस्कृत, पर्यावरण, तो उसकी भी आपको अवेलेबल है। और ये जो बुक्स हैं इनके प्रैक्टिस सेट भी सभी की अवेलेबल हैं। तो चाहे तो आप इसको ऑनलाइन ले सकते हैं, चाहे तो आप ऑफलाइन ले सकते हैं, आपकी मर्जी। अगर आप ऑनलाइन परचेज करना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, एक बार चेकआउट जरूर करिएगा।
बढ़ते हैं यूपी ट्रिपल एस सी की तरफ। यूपी ट्रिपल एस सी ने PET यानी PET 2021 का जो परिणाम है वो कल जारी कर दिया है। यहाँ पर आप लोग उसकी अपडेट आप लोग देख सकते हैं। तो PET का परिणाम भी हमारी website government job centre dot com पर अवेलेबल है, वहाँ से जा कर के चेकआउट कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा। देखिए लिखा है, आयोग के सचिव आशुतोष मोहन अग्निहोत्री ने बताया कि आयोग के वेब पोर्टल पर परीक्षा परिणाम देखने के लिए अभ्यर्थी को पंजीयन संख्या, जेंडर और जन्मतिथि पोर्टल पर भरना होगा। परिणाम में अभ्यर्थियों के व्यक्तिगत विवरण के साथ उनके वास्तविक score, normalised score, percentile score को दर्शाया गया। ठीक है, वास्तविक स्कोर का मतलब जितना आपको वास्तविक स्कोर मिला, नॉर्मलाइज स्कोर, नॉर्मलाइजेशन प्रक्रिया के बाद जो स्कोर हुआ है और परसेंटाइल स्कोर दिखाया गया है, कितना परसेंटाइल आपको मिला है। उन्होंने बताया कि परीक्षा परिणाम की पारदर्शिता बनाए रखने के लिए आयोग ने स्कोर कार्ड में क्यूआर कोड भी डाला ताकि परीक्षा परिणाम में किसी प्रकार की गड़बड़ी न की जा सके। ठीक है, आप लोग जानते होंगे यूपी ट्रिपल एस सी पीटी का परिणाम जारी कर दिया गया। इसके बाद लेखपाल की और अन्य कई सारी बड़ी भर्तियां देखने को मिलेगी। तो जल्दी आयोग इन भर्तियों का भी विज्ञापन जारी करेगा। तो आयोग की परीक्षा में जो भी अभ्यर्थी क्वालिफाई हुए हैं, अब नेक्स्ट एग्जाम की अपनी तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ। जूनियर एडेड हाई स्कूल शिक्षक भर्ती को लेकर के यहाँ पर अपडेट आई है कि जूनियर हाई स्कूल भर्ती परीक्षा में करीब सौ उत्तरों पर आपत्तियाँ। देखा, जूनियर हाई स्कूल प्रधानाध्यापक एवं सहायक अध्यापक पद पर चयन के लिए परीक्षा की उत्तरमाला पर सात सौ चौवन अभ्यर्थियों ने ऑनलाइन आपत्ति दर्ज करवाई है। वेबसाइट पर आपत्तियां दोनों पाली के प्रश्न पत्रों के उत्तरमालाओं पर आई हैं। इसमें प्रथम पाली में जो है हिंदी के विषय के उत्तरों पर भी आपत्ति की गई है। दूसरी पाली के प्रथम प्रश्न पत्र के सवालों के उत्तरों को मिलाकर करीब सौ उत्तरों को चुनौती दी गई, यानी पूरे दोनों पालियों को मिलाकर के सौ प्रश्नों पर आपत्तियां जो है डाली गई हैं। अब इनका जो है विषय विशेषज्ञों से परीक्षण होगा और जांच होगी, उसके बाद जो संशोधित उत्तरमाला यहाँ पर जारी कर दी जाएगी। तो यहाँ पर देखिए लिए संशोधित उत्तरमाला जारी करने के लिए आयोग ने दस नवंबर तक की तिथि तय की है। दस नवंबर तक आपकी जो है ये रिवाइज उत्तर कुंजी आ जाएगी और आपका जो परिणाम है वो बारह नवंबर को आ जाएगा। ठीक है, तो जो भी अपडेट होगी चैनल के माध्यम से आप लोगों को सारी अपडेट दी जाएगी। अगली अपडेट है यहाँ पर शिक्षकों को लेकर के लेकर शिक्षकों समेत चौदह लाख बयासी हजार कर्मियों को बोनस का तोहफा, पचहत्तर प्रतिशत राशि जीपीएफ खाते में जमा होगी, शेष रुपए नकद मिलेंगे। तो राज्य सरकार ने दीपावली के मौके पर सूबे के करीब करीब पंद्रह लाख अराजपत्रित राज्य कर्मचारियों, शिक्षकों और शिक्षकेतर कर्मचारियों को बोनस देने का ऐलान किया है। ये बोनस हर साल दिया जाता है, ठीक है, जिसका वेतनमान जो है, जो ग्रेड पे है अड़तालीस सौ रुपये से कम है, उनको वेतनमान यहाँ पर दिया गया। यहाँ पर देख सकते हैं कि वित्त विभाग ने इस बारे में गुरुवार को शासनादेश जारी कर दिया कि बोनस अड़तालीस रुपये ग्रेड पर ग्रेड वेतनमान पाने वाले सभी पूर्णकालिक राजपत्रित कर्मचारियों, इन सभी को जो है वो दिया जाएगा। जो आपको यहाँ पर बोनस मिलेगा उसका पचहत्तर परसेंट जो है आपको वो जीपीएफ में जमा होगा या एनएससी के थ्रू में जमा होगा, बाकी जो पच्चीस परसेंट है वो आपको कैश दिया जाएगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ। यहाँ पर कुछ और अपडेट हैं। हाँ, यहाँ पर अपडेट है आपके उत्तर प्रदेश जो अभी ने अभी चयन बोर्ड ने टीजीटी का परिणाम जारी किया है। तो यहाँ पर टीजीटी में कल बहुत सारे अभ्यर्थी चयन बोर्ड गए थे। आप लोग जानते हैं कि टीजीटी का परिणाम जारी हो चुका है, कॉलेज चॉइस की प्रक्रिया शुरू है। कॉलेज चॉइस जब अभ्यर्थी कराने जा रहे हैं तो वहाँ पर अभ्यर्थियों का कहना है कि विद्यालय का नाम तो आ रहा है लेकिन वहाँ का एड्रेस सही से नहीं आ रहा, जिससे विद्यालय को समझने में दिक्कत हो रही है कि आखिर ये विद्यालय किस लोकेशन में स्थित है। उसी को लेकर के यहाँ पर देखिए अभ्यर्थियों ने धरना प्रदर्शन किया और यथाशीघ्र इसमें कार्रवाई करने की भी मांग की। लेकिन माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने मंगलवार को टीजीटी दो हज़ार इक्कीस का अंतिम परिणाम जारी कर दिया है। चयनित अभ्यर्थियों को संस्था के दिवांता भरने के लिए तीन दिन का मौका दिया गया है। अभ्यर्थियों का आरोप है कि वेबसाइट पर केवल विद्यालय का नाम और जिला ही प्रदर्शित हो रहा है, विद्यालय किस जगह स्थित है यह प्रदर्शित नहीं किया जा रहा है। इससे अभ्यर्थियों को काफ़ी परेशानी हो रही है। ठीक है, यानी लोकेशन उसकी नहीं बताई जा रही है, विद्यालय का नाम और जो सीधा वो जिला का नाम बताया जा रहा है। असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती परीक्षा को लेकर के अपडेट है। बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी हैं जिनके प्रवेश पत्र डाउनलोड नहीं हो रहे हैं। हमारे चैनल पर भी बहुत सारे ऐसे साथी हैं जिनके प्रवेश पत्र डाउनलोड नहीं हो रहे हैं। तो इस पर जो है कल अभ्यर्थियों ने धरना प्रदर्शन किया और धरना प्रदर्शन करने के बाद अब जो उनके प्रवेश पत्र हैं वो आज जारी होने की उम्मीद है। लिखा है कि सैकड़ों अभ्यर्थियों के प्रवेश पत्र जारी न होने पर हंगामा, विरोध के बाद यूपीएचईएससी आज जारी करेगा सत्रह सौ छियासी अभ्यर्थियों के प्रवेश पत्र। देखिए सत्रह सौ छियासी अभ्यर्थियों के आयोग ने प्रवेश पत्र जारी ही नहीं किए थे, इसी वजह से यहाँ पर समस्या आ रही है। अब आयोग का क्या कहना है इसमें वो देखिए। लिखा है कि असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती परीक्षा विज्ञापन संख्या 50 के अंतर्गत पहले चरण की परीक्षा 30 अक्टूबर को होनी है और बृहस्पतिवार तक डेढ़ हज़ार से अधिक अभ्यर्थियों के प्रवेश पत्र जारी नहीं किए गए थे। अभ्यर्थियों ने उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग कार्यालय पर जमकर हंगामा किया। आयोग की ओर से बताया गया कि कई तकनीकी कारणों से प्रवेश पत्र जारी नहीं किए गए। फिलहाल हंगामे के बाद आयोग ने बाकी अभ्यर्थियों के प्रवेश पत्र शुक्रवार यानी आज सुबह तक जारी करने के लिए कहा है और औपबंधिक रूप से शामिल करने का इसमें निर्णय लिया गया है। ठीक है, तो लिखा है कि पहले चरण में सत्रह अक्टूबर को परीक्षा होनी है, सत्रह सॉरी तीस अक्टूबर को परीक्षा होनी है और सत्रह विषयों के इसमें परीक्षा होगी। दूसरे चरण की परीक्षा आप लोग जानते हैं नवंबर में दो डेट में होनी है। तो जो सत्रह सौ छियासी अभ्यर्थियों के प्रवेश पत्र नहीं जारी किए गए हैं वो आज अपना प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकते हैं।
हालांकि इनके जो प्रवेश पत्र रहेंगे औपबंधिक रूप से रहेंगे, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ। APS की भर्ती को लेकर के यहाँ पर अपडेट है। APS की जो पुरानी भर्ती है उसके साथ नई भर्ती का विज्ञापन भी फंसा। अपर निजी सचिव भर्ती 2013 के साथ APS के पदों पर भर्ती के नया विज्ञापन भी फंसा हुआ है। इस मसले पर अभ्यर्थियों ने बृहस्पतिवार को लोक सेवा आयोग में प्रदर्शन किया और ज्ञापन सौंपा। नियमावली के उल्लंघन पर आयोग ने पिछले दिनों APS भर्ती 2013 को निरस्त कर दिया था और संशोधित विज्ञापन जारी कर नए सिरे से परीक्षा कराने का निर्णय लिया था। मामला अब न्यायालय में है। वहीं आयोग को काफ़ी पहले APS के तकरीबन 250 पदों का अधियाचन मिला था, लेकिन अब तक विज्ञापन जारी नहीं कर सका आयोग। इस मसले पर बृहस्पतिवार को अभ्यर्थियों ने आयोग में प्रदर्शन कर ज्ञापन सौंपा। आयोग के उप सचिव पुष्कर श्रीवास्तव ने ज्ञापन लेने के बाद बताया कि APS भर्ती 2013 को लेकर के जब तक हाईकोर्ट से कोई निर्णय नहीं हो जाता है तब तक परीक्षा नहीं करवाई जा सकती है। नई भर्ती का विज्ञापन जारी होने से पूर्व परीक्षा के पाठ्यक्रम में संशोधन का प्रस्ताव शासन को भेजा गया है। कुल मिलाकर के APS में इस बार सिलेबस भी बदलेगा नई भर्ती में, और पुरानी भर्ती जो है हाईकोर्ट में पेंडिंग है। एलटी ग्रेड को लेकर के यहाँ पर अपडेट है कि एलटी ग्रेड के 38 अभ्यर्थियों का चयन निरस्त। लोक सेवा आयोग ने एलटी ग्रेड के कल 38 अभ्यर्थियों का चयन निरस्त करते हुए वेटिंग लिस्ट वाले अभ्यर्थियों को यहाँ पर जो अभिलेख सत्यापन के लिए बुलाया है, और इसका वीडियो कल हमने बनाया हुआ तो चैनल पर अवेलेबल है, आप लोग जा कर के चैनल के माध्यम से उनको देख सकते हैं किन किन अभ्यर्थियों को वेटिंग में रख, बुलाया गया, किन किन अभ्यर्थियों का चयन किया गया है, सारी सूचना वहां से आपको मिल जाएगी। या फिर आप ऑफिशियल वेबसाइट पर चले जाइए, वहां से आप नोटिस डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। चलिए, अच्छा ये तो पीजीटी की ही अपडेट हमने आपको बता ही दिया कि पीजीटी के आज 7 विषयों का जो रिजल्ट है वो जारी कर दिया गया है। इसमें से जो आज रिजल्ट जारी हुआ है उसकी लिस्ट यहाँ सामने आप लोग देख सकते हैं। तो ये हो गई दोस्तों आज की सारी अपडेट। आशा करते हैं वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।